ये देखिए हमारी सिंपल मज़ेदार fish curry की रेसिपी। और ये देखिए मैं इसे कट करके दिखा रही हूँ कितनी सॉफ्ट है और अच्छे से अंदर तक कुक हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सिंपल fish curry की recipe. Guys, welcome to my channel. मैं हूं आशा और आज मैं बनाने जा रही हूँ सिंपल fish curry recipe. तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं fish curry. तो ये देखिए मैंने 1 किलो rohu fish ली है और इसको मैंने एक बार वॉश कर लिया है और अब इसको 2 पानी से मुझे और वॉश करना है। तो इसको 2 पानी से वॉश करने के बाद मैं इसको नमक के पानी से फिर से वॉश करूँगी। तो ये देखिए मैं एक बार का पानी निकाल लिया है और फिर से दोबारा पानी मैं इसमें ले रही हूँ। अब इस पानी में मैं 1 चम्मच नमक डालूँगी और नमक के पानी में इसको अच्छे से मिक्स करके इसको वॉश करना है। ये देखिए मैंने सारे पीसेस को नमक के पानी में अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब ये नमक का पानी भी हमें फेंकना है। तो अब मैं इसे धीरे धीरे से नमक का पानी को निकाल रही हूँ। सॉल्टी वाटर में फ़िश को धोने से फ़िश की स्मेल वगैरह सब निकल जाती है और फ़िश अच्छे से क्लीन हो जाती है। तो ये देखिए मैंने अच्छे से फ़िश को वॉश कर लिया और एक्स्ट्रा पानी मैंने सारा निकाल लिया है। अब हमको इस फ़िश को magnate करके रखना है। तो ये देखिए gravy बनाने के लिए मैंने थोड़ा अदरक लहसुन लिया है। मैंने 1 लहसुन लिया है और 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, 2 हरी मिर्च और 4 मीडियम साइज़ प्याज लिए हैं और 3 मैंने टमाटर लिए हैं। इसकी मुझे प्यूरी बनानी है और प्याज को मेरे को फाइनली चॉप करना है। अदरक लहसुन का और हरी मिर्ची का मैं एक पेस्ट बनाऊंगी और इसमें 2 से 3 चम्मच ही हमें अदरक लहसुन का पेस्ट चाहिए। तो ये देखिए 10 मिनट के लिए मैं फ़िश को magnate कर रही हूँ। सबसे पहले मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ 1 चम्मच। gravy बनाने से पहले हमें फ़िश को magnate करके रखना है। जब तक हम gravy बनाते हैं तब तक हम 10 मिनट के लिए फ़िश को magnate करके रख देते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटा चम्मच नमक और आधी छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आप इसकी जगह नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं। लाल मिर्च पाउडर आप आधी चम्मच ही लें, कश्मीरी लाल मिर्च से कलर अच्छा आता है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधी छोटी चम्मच haldi powder. और अब मैं ऐड कर रही हूँ आधी चम्मच jeera powder. तो ये देखिए आधी छोटा चम्मच मैं jeera powder ऐड कर रही हूँ। और अब मैं इसमें आधी छोटा चम्मच धनिया पाउडर भी ऐड करूँगी। और अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब ये 10 मिनट बाद अच्छे से magnate हो जाएंगे फिर इनको हमें लाइट फ्राई करना है और फिर इसको gravy में ऐड करेंगे। तो ये देखिए सारे पीसेस में मसाला अच्छे से मैंने magnate कर लिया है और अब मैं इसे कवर करके 10 मिनट के लिए एक साइड में रख दूंगी। तो ये देखिए 10 मिनट हो गए हैं। अब इसको हमें लाइट फ्राई करना है। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम गैस पर एक पैन रखेंगे और इसमें 2 से 3 चम्मच हम ऑयल डालेंगे।
तो ये देखिए ऑयल को मैं पैन के चारों तरफ फैला रही हूँ। तो पैन के गर्म होते ही magnate की हुई फ़िश जो मैंने 10 मिनट के लिए magnate करने के लिए रखी थी वो magnate हो गई है। अब 10 मिनट बाद मैं उनको पैन में डाल रही हूँ। तो ये देखिए सारे फिशेस के पीस 1 बाय 1 करके मैंने पैन में फ्राई कर लिए हैं और इनको मैंने सेलो फ्राई करा है। और वन साइड फ्राई होते ही मैंने इनको दूसरी साइड पलट लिया था। और अभी देखिए मैं सारे पीसेस को निकाल रही हूँ और फिर से 1 से 2 टेबल स्पून ऑयल मैं इसमें डाल रही हूँ और बाकी बचे हुए पीसेस भी मैं इसमें ऐड करूँगी ऑयल के गर्म होते ही। तो ये देखिए गैस का फ्लेम मैंने लो मीडियम रखा है और अब फिर से मैं सारे पीसेस को 1 बाय 1 करके इसमें डाल रही हूँ। जितने पीसेस हमारे पैन में आ सकते हैं उतने मैं डाल रही हूँ। अब ये देखिए 1 से 2 मिनट वन साइड कुक होने के बाद इसको दूसरी साइड हमें पलटना है। तो एक एक पीसेस को मैं दूसरी साइड से भी फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं, मुझे ऑयल थोड़ा कम पसंद है तो मैंने सेलो फ्राई ही कर रही हूँ। तो ये देखिए सारे फ़िश के पीसेस को मैंने अगली दूसरी साइड भी पलट लिया है। अब फ्राई फिशेस के पीसेस को भी मैं अलग प्लेट में निकाल लूँगी। तो ये देखिए 1 बाय 1 करके मैं सारे पीसेस को निकाल रही हूँ। इस तरह फ़िश को फ्राई करने के बाद ग्रेवी में ऐड करने से ग्रेवी का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है और फ़िश हमारी टूटती भी नहीं है और बहुत ही टेस्टी हमारी फ़िश बनकर तैयार होती है। तो अब ये देखिए उसी पैन को मैंने वॉश करके फिर से गैस पर रखा है। अब हम एक मसाला बनाएंगे। उसके लिए मैंने कुछ साबुत मसाले लिए हैं। इनको थोड़ा सा रोस्ट करने के बाद इसको सिलबट्टे में पीस कर जो हम एक मसाला तैयार करेंगे वो हम अपनी ग्रेवी में ऐड करेंगे।
तो ये देखिए आधी छोटी चम्मच मैंने साबुत धनिया लिया है, आधा इंच मैंने दालचीनी ली है, 2 लौंग ली है, चार काली मिर्च ली है और आधा टेबल स्पून मैंने जीरा लिया है, 2 से 3 मैंने लाल मिर्च ली है और 2 मैंने तेज़ पत्ता लिया।
और अब 4 से 5 सेकंड के लिए मुझे इसे रोस्ट करना है। इसको बिल्कुल लो फ्लेम में हमको रोस्ट करना है, इसको ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है वरना टेस्ट कड़वा आ जाएगा। बस जैसे ये रोस्ट होगा अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। फिर चाहे इसको आप सिलबट्टे में पीसें या फिर आप इसको कूट लें। तो मैं इसको कूट रही हूँ और फिर बाद में इसको हम अपनी ग्रेवी में ऐड करेंगे। अब मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है और इस पर मैंने 3 टेबल स्पून ऑयल डाला है। ऑयल को गर्म होने देंगे। छोटी चम्मच हम जीरा ऐड करेंगे, जीरा को चटकने देंगे। और अब जीरा के चटकते ही हम इसमें 2 तेज़पत्ता और 2 सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। तेज़पत्ता को हमने बाकी मसालों के साथ नहीं कूटा था तो इसको हम अब ऐड करेंगे। तो ये देखिए ये दोनों भी मैं ऐड कर रही हूँ। और ये 4 मीडियम साइज़ प्याज जिसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है इसको भी मैं अब ऐड कर रही हूँ। और अब प्याज को तेल में फ्राई करेंगे।
तो तेल में प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज को फ्राई होने में 5 से 10 मिनट लगते हैं। तो ये देखिए मैंने लो मीडियम फ्लेम में प्याज को फ्राई कर लिया है। और अब मैं एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। और अब अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हम प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए 1 से 1.5 चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। और अब इसको भी हम 2 मिनट के लिए अच्छे से प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। और अब एक हरी मिर्च मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो ये हरी मिर्च मैंने बारीक बारीक काट ली है, इसको भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और अब ये 3 मीडियम साइज़ टमाटो मैंने लिए थे, इसकी मैंने प्यूरी बना ली है, इसको भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो अब मिक्स करेंगे सबको अच्छे से। आप चाहें तो टमाटर प्यूरी की जगह बारीक चॉप्ड किया हुआ टमाटो भी ले सकते हैं। और अब मैं ये सारे नॉर्मल मसाले इसमें ऐड करूँगी। तो ये देखिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ नमक। तो ये एक छोटा चम्मच मैंने नमक इसमें ऐड कर दिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और अब मैं 1 से 1.5 चम्मच धनिया पाउडर ले रही हूँ। तो और मैं अब ले रही हूँ आधी छोटा चम्मच haldi powder. और अब मैं ले रही हूँ 1 छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और अब मैं ले रही हूँ 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर इसमें ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, बट अगर आप ये डालेंगे तो इससे कलर अच्छा आता है और ये तीखी भी कम होती है। और अब सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब 1 मिनट तक हमको इसको कढ़ाई पर भुनना है। तो इसी तरह से हल्का सा पानी डालकर हमें इसे भुनना है। और अब ये जो पैन में मैंने मसाले रोस्ट करे थे और कूट के रखे थे, ये भी अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और अब सभी मसालों को मिक्स करके 1 मिनट के लिए ढक्कन से कवर करके गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। अब मसालों को हम 1 मिनट तक भुनने देंगे। और अब ये मैंने 7 से 8 काजू के पीसेस लिए हैं, इनको भी मुझे मिक्सी में पीसकर एक पेस्ट बनाना है और इसमें ऐड करना है। तो ये देखिए मिक्सिंग बाउल में बचा हुआ टमाटर प्योरी का पानी भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो ये देखिए 7 से 8 जो मैंने काजू लिए थे उसका भी मैंने पेस्ट बनाया है और वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और पेस्ट को ऐड करके फिर से इसको एक बार और मिक्स करेंगे। और अब मैं इसमें आधा गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। तो ये देखिए अब मैं इसमें आधा गिलास पानी भी ऐड कर रही हूँ। और अब मैं इसमें डालूँगी आधा लेमन जूस। तो ये मुझे आधा ही लेमन लेना है। तो अब मैं ऐड कर रही हूँ इसमें लेमन जूस। पूरा लेमन नहीं लेना है, आधा ही इनफ है। इससे हमारी फ़िश जो है वो टूटेगी नहीं और ग्रेवी में भी अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसे अच्छे से मिक्स करके फिर से 1 मिनट के लिए कवर करके स्टीम होने देंगे ताकि ग्रेवी हमारी अच्छे से थिक हो जाए। तो ये देखिए 1 मिनट हो गया है। मैं कढ़ाई का ढक्कन हटा रही हूँ और सारे फ़िश के पीसेस 1 बाय 1 करके मैं इस ग्रेवी में ऐड कर दूँगी। तो ये देखिए 1 बाय 1 करके मैं सारे पीसेस इसमें डाल रही हूँ।
और अब ये प्लेट में बचा हुआ फ़िश का थोड़ा पानी ये भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और अब फ़िश को बहुत लाइट हाथों से ग्रेवी में मिक्स करेंगे। ये देखिए फ़िश को मैं अच्छी तरह से ग्रेवी में मिक्स कर रही हूँ। दोनों साइड से पलट पलट कर मैं फ़िश के पीसेस को डिप कर रही हूँ। और अब ये मैं फिर से 1 से 2 मिनट के लिए ढक्कन लगा के इसे कवर करूँगी। गैस का फ्लेम मुझे लो रखना है। ये देखिए 2 मिनट हो गए हैं, मैं ढक्कन हटा रही हूँ और फ़िश को मैं फिर दूसरी साइड से पलट रही हूँ। और दूसरी साइड से भी मैं इसको पलट कर फिर से 2 मिनट के लिए कवर करके कुक होने दूँगी।
तो अब ये देखिए 2 मिनट के लिए मैंने फिर से कढ़ाई पर ढक्कन लगा दिया और इसे स्टीम में कुक होने दे रही हूँ। और अब ये देखिए
तो ये देखिए 2 मिनट हो गए हैं, अब मैं ढक्कन हटाकर देख रही हूँ फ़िश हमारी बनकर रेडी है। हमें इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है। 2 मिनट पहले कुक किया था, 2 मिनट बाद में टोटल हमें इसे 5 मिनट ही स्टीम में कुक करना है। फ़िश बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो ये देखिए फ़िश हमारी बनकर तैयार है। तो ये देखिए मज़ेदार जायकेदार फ़िश हमारी ग्रेवी वाली बनकर तैयार है। और अब मैं इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ। मैंने 1 चम्मच कसूरी मेथी क्रश करके डाल दी है। और अब मैं इसको फिर से एक बार और अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। तो ये देखिए हमारी जायकेदार fish curry बनकर रेडी है। और हाफ लेमन जो हमने डाला था उसकी वजह से ये बिल्कुल भी टूटेंगी भी नहीं। तो ये देखिए हमारी fish curry एकदम बनकर रेडी है। और अब मैं ये मज़ेदार fish curry को सर्व करने जा रही हूँ। और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे अपने कमेंट में ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को एक लाइक ज़रूर करें। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये देखिए टेस्टी डिलीशियस fish curry बनकर रेडी है। आप इसको किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं, रोटी, पराठा, राइस। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो अब ये देखिए एक फ़िश के पीस को मैं कट करके दिखा रही हूँ। ये कितने सॉफ्ट तरीके से कट रहा है, ये अंदर तक कुक हो गया है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर अपने घर में ट्राई करें और अपने कमेंट मुझे बताएं। मिलते हैं अब अगली रेसिपी में, तब तक के लिए take care and bye bye.